कैसे हैं आप सभी? I think स्वस्थ होंगे। आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं एक समस्या है डायरिया और कब्जियत की। जी हाँ, डायरिया में क्या होता है, कभी लैट्रिन बहुत ज़्यादा पतला और तेज़ी से आता रहता है और कभी उल्टी हो सकती है, ये दोनों लक्षण हो सकते हैं। तो जब डायरिया की समस्या हो जाए तो क्या करें, यानी कि मूलतः आपका लीवर फंक्शन सही से कार्य नहीं कर रहा होता है, इस स्थिति में होता है। कभी भी आप जो खाएंगे वो पचेगा नहीं सही से डायरिया में, और कब्जियत की शिकायत भी लीवर की वजह से ही होता है जब आपका पेट सही से साफ नहीं होता है। ये दोनों स्थिति आपके बॉडी को पूर्णतः प्रभावित करती है, बुरी तरह से प्रभावित करती है, क्योंकि जो भी हम खाना खाते हैं वो हमारे शरीर में सही से हजम होता है और जब सही ढंग से हजम होता है तभी हमारे पूरे शरीर को एनर्जी मिल पाती है। तो ये जब समस्या हो जाए तो क्या करें, साधारण उपाय, घरेलू उपाय आइए जानते हैं। सबसे सस्ता इस बीमारी के लिए लहसुन को आप पानी में डालिए और उबालिए, छिलके सहित डाल दीजिए आप, या छिल करके लहसुन को चाहें तो कूचने के बाद भी डाल सकते हैं, लेकिन छिलकों को भी उसी पानी में डाल दीजिए और इसको अच्छे से उबालिए। जब यह अच्छे से उबल जाए तब सुबह खाली पेट इस पानी को पीना है आपको। ऐसा हर रोज कीजिए, डायरिया और कब्ज की बीमारी पूर्णतः दूर हो जाएगी, एसिडिटी की समस्या खत्म हो जाएगी। इसी के साथ साथ ये शरीर को बहुत सारे लाभ देगी। अगर इस बारे में जानना चाहते हैं पूर्णतः कि क्या क्या लाभ मिलेगा तो लहसुन के फायदे और नुकसान इस चैनल पर एपिसोड पड़ा हुआ है, उसे जरूर देखिए। इससे आपको पूर्णतः पता चलेगा कि क्या क्या फायदे होंगे। वैसे तो आप जान लीजिए कि हार्ट अटैक की समस्या नहीं होगी, पेट में गैस नहीं बनेगी, कब्जियत की शिकायत नहीं होगी, डायरिया से बचेंगे, लेकिन पूर्णतः उस वीडियो में आपको इस संबंध में जानकारी मिलेगी, आप जरूर एक बार देखिए। सुबह सुबह चाहें तो एक लहसुन कच्चा भी चबा सकते हैं, यानी कि एक कली जो होती है लहसुन की उसको आपके लिए फायदेमंद रहेगा। लेकिन अगर आप सुबह सुबह ये पानी पीते हैं तो इससे आपका वजन भी कंट्रोल होगा, इसलिए भी ये बेस्ट है। तो सुबह सुबह बस करना क्या है, आपको हमने बताया कि लहसुन को पानी में डाल करके उबालना है, अच्छे से जब उबल जाए पानी छान करके उस पानी को गुनगुना ही पी लीजिए सुबह सुबह। सर्दियों में तो गुनगुना बिल्कुल पीजिए, क्योंकि इससे बहुत सी बीमारियां आपकी दूर होंगी, बॉडी से सारे टॉक्सिन्स बाहर निकल जाएंगे, बॉडी के अंदर जितनी भी गंदगी होती है, कचरा होता है, वो सारा इसके माध्यम से बाहर चला जाएगा। तो ये आज की वीडियो रही। दोस्तों एक बात हमें याद आ गई जिसका हम सभी को हर वक्त ध्यान रखना चाहिए। हम इंसान जो हैं वो हर वक्त अपना शुगर लेवल तो चेक कराते रहते हैं, लेकिन अगर जुबान की कड़वाहट को चेक करवाने लग जाएं और करने लग जाएं तो कितनी सारी समस्याएं खत्म हो जाएंगी ना। सोचिए इस पर, और आपकी क्या राय है इस संबंध में जरूर कमेंट्स के माध्यम से बताइए। ये आज की वीडियो रही। ये वीडियो आप सभी देख रहे थे Ayurvedic upchar चैनल के माध्यम से। ऐसी ही नई वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, क्योंकि हम इस चैनल के माध्यम से नई वीडियो लेकर के आते रहते हैं। साथ ही साथ लाइक कीजिए, वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इसकी ज़रूरत है और कमेंट कीजिए आपके मन में कोई सेहत संबंधी सवाल है तो हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियो जरूर बनाएंगे। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही, विदा लेते हैं आज के इस एपिसोड से। जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।